यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थल एलिफेंटा गुफाएँ मध्यकालीन भारत के समय की रॉक कट कला और वास्तुकला का एक नमूना है। गुफाएँ एलिफेंटा या घरपुरी द्वीप पर स्थित हैं, जो Mumbai शहर से 11 किमी की दूरी पर स्थित है। मूल रूप से घारापुरीची लेनी के नाम से जानी जाने वाली एलिफेंटा गुफाएँ आज भी मौजूद हैं, जो कभी विस्तृत रूप से चित्रित कलाकृतियों के खंडहर हैं। ये Mumbai के क्षितिज का अद्भुत दृश्य भी प्रदान करता है। आप Gateway Of India से नौका की सवारी के माध्यम से एलिफेंटा गुफाओं तक पहुँच सकते हैं। गुफा मंदिरों का यह संग्रह पांचवीं से सातवीं शताब्दी का है और उनमें से अधिकांश भगवान शिव को समर्पित हैं। एलिफेंटा गुफाओं के स्थल पर कोठरियों के दो समूह हैं। पहला पाँच हिंदू गुफाओं का एक बड़ा समूह है और दूसरा दो बौद्ध गुफाओं का एक छोटा समूह है। प्रभादेवी क्षेत्र में सिद्धिविनायक मंदिर भगवान गणेश को समर्पित एक प्रतिष्ठित मंदिर है और यह Mumbai के सबसे महत्वपूर्ण और अक्सर देखे जाने वाले मंदिरों में से एक है। इस मंदिर का निर्माण साल 1801 में लक्ष्मण विठू और देवबाई पाटिल ने करवाया था। दंपति की अपनी कोई संतान नहीं थी और उन्होंने अन्य बांझ महिलाओं की इच्छाओं को पूरा करने के लिए सिद्धिविनायक मंदिर बनाने का फैसला किया। दिलचस्प बात यह है कि यहाँ भगवान गणेश की प्रतिमा स्वयंभू मानी जाती है और मनोकामनाएँ पूरी करती है। मंदिर में एक छोटा गर्भगृह है जिसमें श्री गणेश की मूर्ति है, जो लगभग ढाई फीट चौड़ी है और काले पत्थर के एक टुकड़े से बनी है। मंदिर ने न केवल इसलिए लोकप्रिय दर्जा प्राप्त किया है क्योंकि ऐसा माना जाता है कि मंदिर में गणेश विशेष रूप से पूजनीय हैं, बल्कि फिल्म सितारों और उद्योग के दिग्गजों के बीच इसकी लोकप्रियता के कारण भी। यह Mumbai का सबसे अमीर मंदिर भी है क्योंकि इसे दुनिया भर के भक्तों से हर साल 100 मिलियन रुपए का दान मिलता है। आधिकारिक तौर पर राजीव गांधी सी लिंक के रूप में जाना जाता है। Mumbai में यह आठ लेन केबल आधारित पुल Maharashtra सरकार द्वारा शुरू की गई पहली परियोजना है, जो वेस्ट आइलैंड फ्रीवे सिस्टम शुरू करती है। Bandra Worli Sea Link उन कुछ पुलों में से एक है जो अपनी जगह पर बने रहने के लिए पूर्व तनावग्रस्त कंक्रीट स्टील वायडक्ट्स के साथ एक केबल रुका हुआ पुल है। Mumbai के समुद्र तट के पार फैला हुआ यह समुद्री लिंक एक सिविल इंजीनियरिंग आश्चर्य है जो Mumbai शहर के आधुनिक बुनियादी ढांचे को दर्शाता है। इस पुल को प्रतिदिन लगभग सैंतालीस हजार पाँच सौ वाहनों की आवाजाही के लिए डिजाइन किया गया है, जबकि यह Bandra और वर्ली के बीच समय यात्रा को बड़े अंतर से कम करता है। Bandra Worli Sea Link की सुंदरता इसकी इंजीनियरिंग प्रतिभा में है, जो उस समुद्र की प्रशंसा करती है जिसके ऊपर इसे बनाया गया है।
माहिम खाड़ी के शानदार नीले पानी के दृश्य के साथ यह शानदार वास्तुकला देखने लायक है। निस्संदेह Bandra Worli Sea Link प्राकृतिक सुंदरता और मानव निर्मित चमत्कार का मिश्रण है। जब आप पुल से गुजरें तो अपनी खिड़कियाँ नीचे कर लें और नमकीन समुद्री हवा को अपने बालों में बहने दें। पुल की ऊंचाई से Mumbai का दृश्य विशेष रूप से आकर्षक लगता है और यह शहर की पूरी महिमा के कुछ स्पष्ट दृश्यों को कैद करने के लिए एक आदर्श स्थान है। Bandra Worli Sea Link से वर्ली ब्रिज भी दिखता है और इसके पास ही एक छोटा सा पार्क भी स्थित है। इसमें कोई शक नहीं कि Gateway of India Mumbai के सबसे लोकप्रिय पर्यटन स्थलों में से एक है। अपोलो बंदर पर गर्व से बैठकर यह अरब सागर को नजरअंदाज करता है। ये Mumbai शहर के परिभाषित स्मारकों में से एक है और इसे वर्ष 1924 में बनाया गया था। इसका निर्माण किंग जॉर्ज पंचम और क्वीन मैरी की Mumbai यात्रा की स्मृति में प्रसिद्ध वास्तुकार जॉर्ज विटेट द्वारा किया गया था। स्मारक की भव्य संरचना भारतीय, अरबी और पश्चिमी वास्तुकला का एक सुंदर संगम है और यह शहर में एक लोकप्रिय पर्यटन केंद्र बन गया है। यह ऐतिहासिक एलिफेंटा गुफाओं तक चलने वाली कई नौका सेवाओं का शुरुआती बिंदु भी है। Mumbai का ताजमहल नाम से मशहूर इस ऐतिहासिक स्थल की नींव 1911 में रखी गई थी और इसका उद्घाटन तेरह साल बाद 1924 में हुआ था। यह संरचना पीले बेसाल्ट और ठोस कंक्रीट से बनी है और इसे कई मुस्लिम और हिंदू रूपांकनों से भी सजाया गया है। जुहू समुद्र तट Mumbai का सबसे लंबा समुद्र तट है और पर्यटकों के बीच सबसे लोकप्रिय भी है। यह अपने विभिन्न प्रकार के स्ट्रीट फूड के लिए प्रसिद्ध है, जिसमें विशिष्ट Mumbai स्वाद होता है और यह मीठा और खट्टा होता है। जुहू का आसपास का क्षेत्र Mumbai के सबसे पॉश इलाकों में से एक है और यह कई प्रसिद्ध बॉलीवुड और टीवी हस्तियों का घर है। सबसे प्रसिद्ध अमिताभ बच्चन का बंगला है और समुद्र तट पर किसी सेलिब्रिटी को जॉगिंग करते हुए देखना दुर्लभ नहीं है। टेलीविजन शूट अक्सर आयोजित किए जाते हैं और कई खिलौने बेचने वाले, भुने हुए मकई विक्रेता और कलाबाज लोगों का ध्यान आकर्षित करते हैं। Marine Drive Mumbai से जुड़ा सबसे आसानी से पहचाना जाने वाला मील का पत्थर है और यह शहर के glamour और चमक दमक का सूचक है। यह मूल रूप से दक्षिण Mumbai तट के साथ 3.6 किमी लंबा चाप के आकार का बुलेवार्ड है, जो नरीमन पॉइंट के दक्षिणी छोर से शुरू होता है और गिरगांव चौपाटी पर समाप्त होता है, जिसे चौपाटी बीच के नाम से जाना जाता है। यह तट अरब सागर से घिरा हुआ है और सूर्यास्त देखने या यहाँ तक कि दिन या रात के किसी भी समय समुद्र के किनारे इत्मीनान से टहलने के लिए Mumbai में सबसे अच्छी जगह है। रात में जब पूरा समुद्र तट रोशनी से जगमगा उठता है तो यह अपने दूसरे उपनाम यानी रानी के हार को उचित ठहराता है।
समुद्र तट का पूरा मोड़ ताड़ के पेड़ों से ढका हुआ रात में एक शानदार दृश्य बनाता है। आप सूर्यास्त के बाद Marine Drive के दोनों छोर पर जा सकते हैं और पूरे तट पर एक आदर्श चाप में चमकती रोशनी देख सकते हैं। लोग शाम के समय शानदार सूर्यास्त का अनुभव लेने के लिए यहाँ घूमने आते हैं। ये उन स्थानों में से एक है जहाँ लोग देर रात को जाते हैं और आपको हर समय चाय और सिगरेट बेचने वाले विक्रेता मिल जाएंगे। लहरों की आवाज़, Mumbai के क्षितिज का दृश्य और तारों से भरा आसमान आसानी से Marine Drive को शहर के सबसे रोमांटिक स्थानों में से एक बना देता है। महालक्ष्मी मंदिर Mumbai शहर में स्थित सबसे पुराने मंदिरों में से एक है। महालक्ष्मी पश्चिम में भुलाबाई देसाई रोड पर स्थित यह देवी महालक्ष्मी या धन की देवी को समर्पित है। यह मंदिर सोलहवीं और सत्रहवीं शताब्दी के आसपास बनाया गया था और यहाँ की मुख्य इष्ट देव देवी लक्ष्मी है, जबकि देवी काली और सरस्वती अन्य दो देवियां हैं जिनकी यहाँ पूजा की जाती है। तीनों मूर्तियों को एक साथ महालक्ष्मी, महाकाली और महासरस्वती के नाम से जाना जाता है। यदि आप Mumbai आ रहे हैं तो पूरे वर्ष बड़ी संख्या में भक्तों और पर्यटकों से भरा यह मंदिर अवश्य देखना चाहिए। छत्रपति शिवाजी टर्मिनस CST, जिसे पहले विक्टोरिया टर्मिनस के नाम से जाना जाता था, Maharashtra की हलचल भरी राजधानी Mumbai में एक आधुनिक लेकिन पुरातन रेलवे स्टेशन है। यह अद्भुत संरचना भारत में वास्तुकला की विक्टोरियन गॉथिक शैली का आदर्श उदाहरण है और इसे अठारह में बनाया गया था। वास्तव में रेलवे स्टेशन, जो अभी भी हमेशा की तरह काम करता है, उन्नीस में यूनेस्को के तहत एक विश्व धरोहर स्थल था। स्टेशन हमेशा से है मेट्रो शहर और स्थानीय लोगों की आवाज़ से हलचल। ये एक व्यस्त रेलवे टर्मिनस है, लेकिन इसके कुछ कोने ऐसे हैं जो आपको ऐसा महसूस कराएंगे जैसे आपने ब्रिटिश इतिहास के पन्नों में कदम रख दिया है। ये देश के सबसे प्रसिद्ध ऐतिहासिक स्थलों में से एक है और दूसरा सबसे अधिक फोटो खींचा गया स्मारक भी है भारत में। छत्रपति शिवाजी टर्मिनस का निर्माण अठारह में किया गया था और यह वर्तमान में मध्य रेलवे के मुख्यालय के रूप में कार्य करता है।